नमस्कार बहुत स्वागत है आपका देशी भारत के इस महामंच पर मेरा नाम है धरम दुबे और ये वीडियो खास तोर से हम भुचपूरी की क्वीन सुपर स्टार एक्टिस बहुत खुबसूरत हैं बहुत ही टैलेंटेड हैं आमरपाली दुबे जी की खबर को लेकर बना रहे हैं उनके फैंस के लिए बना रहे हैं आमरपाली दुबे जी ने आज अपने इंस्टाग्राम एकाउंड पर एक तस्वीर शेयर कही है जिसमें वे बहुत खुबसूरत लग रही हैं बहुत ही शांदार लग रही है लेकिन इस तस्वीर के पीछे की बहुत बड़ी कहानी है एक caption आमरपाली दूबे जी ने अपने इस तस्वीर के साथ शेयर किया है मैं चाहता हूँ कि वो आप तक पहुचा दूँ वज़े क्या रही इतना कुछ लिखने की ये भी मैं आपको बता तो ये देखिए जा रहे हूँ लेकिन कुछ लोग हैं जो मुझसे ये पूछते हैं कि क्या तुमने क्या आपने अपना वजन बढ़ा लिया है तो मैं कहती हूँ ये कह रही है कि जब से मुझे कोवीड हो गया जब मुझे कोरोना हो गया था उसके बाद से ही मैंने अपने शरीर का खासा ध्यान रखने लग गई और मेरे शरीर को ठीक होने के लिए जो भी ज़रूरे थी खाने पीने की वो सारी चीज़े मैंने खानी पीनी शुरू कर दी अब मैंने फिर से एक बार अपने शरीर पर ध्यान देना शुरू कर दिया है मैंने योगा करना शुरू कर दिया है और मैं सुर्य नमस्कार भी चोटे मोटे करने शुरू कर चुकी हूं आइम आल्सो फोकसिंग ऑन इटिंग राइट और मैं कोशिश कर रही हूं फोकस कर रही हूं अच्छा खासा खाने की जो मेरे शरीर को फिर पहले जैसा फेट बना इस तरह की बाते आमरपाली दूबे कह रही है आपके लिखे द्वारा कुछ कमेंट्स कभी-कभी मुझे बहुत हर्ट करते हैं मुझे दुख देते हैं लिकिन बात来 मेंने रिलास किया कि आप जो मुझे कमेंट करते हैं वह इसलिए क्योंकि आप मुझे बहुत कुछ चाहते हैं आप मुझे प्यार करते हैं आप मुझे बहुत सारी आशा안 रखते हैं अपोरा विश्व COVID आने के बाद, Corona के बाद थोड़ा सा रुक गया था और अब धीरे धीरे समला हुआ है और धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है Even I took mine और ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ है Now I am back on my feet All set to kick, start again और फिर से मैं अपने कदम आगे बढ़ा रही हूँ अपने पैरों पर खड़ी हो गई हूँ और सब कुछ पहले जैसा start कर दिया है But only with your love and blessing लेकिन मुझे अभी भी आप लोगों के blessing और प्यार की आवशकता है इन ही चीजों की वज़े से मैं फिर एक बार अपने पैर पर खड़ी हो रही हूँ चल दिया हूँ फर अचानक से उन्होंने बहुत ज़ादा मेहनत की और उतनी फिटनेस काफी स्लीम हो गई काफी स्लीम उन्होंने अपना figure पा लिया काफी लोग कहने लगे बहुत अच्छा वज़न उन्होंने कम कर लिया लेकिन कुछ दिनों से कुछ लोग हैं जो उन्हें ट्रोल करते हुए कमेंट्स लिक रहे थे कि क्या आपने वापस से पूझ भी रहते हों से क्या आपने वापस से अपना वज़न बढ़ा लिया है तो आमरपाली दूबेजी का साब तोर से ये कहना था कि हां बढ़ गया है बढ़ा नहीं लिया है लेकिन इस वज़े से क्योंकि करोना हो गया था और करोना होने के बाद शरीर काफी ठक जाती है शरीर कमजोर हो जाती है और उस समय शरीर को प्रोटीन की आवशकता होती है जिस किसी भी प्रोटीन की आवशकता हुई वो किया और इस बीच उन्होंने अपना डाइट रोक दिया इस बीच उन्होंने फिटनेस को करते हुए जो भी वर्काउट कर रही थी वो सारी रुग गया जिसकी वेज़े से शरीर बढ़ गया है लेकिन फिर एक बार अब जो है वो जो कमजोरी थी उनके शरीर की वो हट चुकी है और फिर एक बार अच्छा खासा ध्यान अपने डाइट पे दे रही है लेकिन बहुत ज़ादा जरूरी है कि आप जी सरी के संसे प्यार करते हैं ये प्यार बरकरात रखिए और पहले जैसे आमरपाली दूबे जी को जैसा आप देख रहते वैसे वो जल्दी आपके सामने बनकर फिर एक बार हाजिर हो जाएंगी इस तस्वीर के साथ आमरपाली दूबे का लंबा चाड़ा पोस्ट और बिलकुल मैं हम आपके साथ हैं आमरपाली जी आप जब बहुत खुबसूरत लगती थी तब भी बहुत टैलेंट था उसके बाद आपने गजब धाया फिटनास बहुत प्यारी आपने ले आइए अपने हमें बहुत बढ़ाओ लाया अपने शरीर मर तब भी हम में आप बहुत जादा पसंद आए अभी बहुत पसंदार ही और याद रखिए कि आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है धरमदुबेशो नमस्कार हर हर मादेव